जिन्होंने मेरा फेसबुक ज्वाइन नहीं किया है, कृपया ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके अंदर भी छोटी छोटी वीडियो डालता रहता हूँ, जो लंबी वीडियो होती है उसको काट काट के छोटी डालता हूँ। अपने जीवन में हमेशा कठिनाइयों को ही सहते रहें, अपने जीवन में हमेशा किसी बीमारी को ही पसंद करते रहें, तो आपका जवाब आएगा बिल्कुल नहीं। सिक्स और आज बात करेंगे सर jp group की। सर देखो सर, इसकी बात करने से पहले थोड़े से सवाल मैं आपसे पूछता हूँ। क्या आपको लगता है कि आप अपने जीवन में हमेशा दुखी रहें, अपने जीवन में हमेशा कठिनाइयों को ही सहते रहें, अपने जीवन में हमेशा किसी बीमारी को ही पसंद करते रहें, तो आपका जवाब आएगा बिल्कुल नहीं। हम अपने जीवन को सुधारने के लिए हर एक संभव प्रयास करते हैं, पर उस संभव प्रयास में अगर हम share market में आ रहे हैं तो यहाँ पर भी संभव वो प्रयास हमारे जारी रहने चाहिए। पर देखने को ये मिलता है कि जब share market में इतने सारे शेयर हैं, कुछ शेयरों को हम बिना सोचे समझे या किसी के कहने पर, किसी के एनालाइज के थ्रू या किसी फ्रॉड आदमी के द्वारा टारगेट पर उलझने पर हम उस शेयर को लेकर पछता रहे हैं, तो यहाँ पर गलती हमारी ही उत्पन्न हो जाती है। तो ये वो बीमारी है जो हमने खुद ब खुद उत्पन्न की है। दूसरा, अगर हमारा मन हमें ललचा रहा है कि कोई एक रुपये का शेयर, दो रुपये का शेयर, पाँच रुपये का शेयर हमें करोड़पति बनाएगा, उस बीमारी को भी हमने अपने आप ही जन्म दिया है और कई सालों से इस ही बीमारियों को हम पाल रहे हैं, इसी कठिनाइयों पे हम हैं और इस दुख के साथ हम पूरा जीवन share market में काट रहे हैं। जब भी मेरी कई लोगों से बातचीत होती है तो उनमें से कई लोग अब उस दुख को अपने साथ नहीं ले जाते, यानी penny stock की तरफ वो अब नहीं जाते, वो जाते हैं अब अच्छे अच्छे शेयरों में, क्योंकि उनको भी अब अच्छे शेयरों का मकसद समझ में आ गया है। तो ये वो हिसाब होते हैं कि आपको पता लगना चाहिए कि अच्छे शेयर कैसे होते हैं, penny stock कैसा होता है, क्या उसके अंदर उलझनें होती हैं, क्या दुख को साथ लेकर हम बस मार्केट में वर्क ही करते हैं कि हमें हमेशा भय लगे कि हमारा पैसा डूब ना जाए, डूब ना जाए, डूब ना जाए। देखो सर, चीज़ें होती हैं कि जब हम भय के साथ जीना शुरू करते हैं, वो भी share market में, वो वो भय ही देगा हमें। हम एक ऐसी कंपनी के ऊपर अगर अपना दिमाग लगाएं जहां पर कुछ चीज़ उसमें अच्छी हो सकती है और नहीं भी हो सकती, और हो गई तो अच्छा हो जाएगा, नहीं होगी तो बर्बाद हो जाएंगे, तो वहां पर एक भय होता है कि भैया हो जाना चाहिए, कुछ तो अच्छा होना चाहिए, पर वो अच्छा नहीं होता।
यहाँ आसानी से मार्केट में अगर पैसा बनता तो भैया हर एक पैसा बंदा कमा लेता। मैं कह रहा हूँ कम में संतुष्ट होना सीख लीजिए, खरीदने बेचने की सलाह बिल्कुल भी किसी को ना दीजिए, ना खुद कीजिए इस चीज़ को कि आप किसी की सलाह पे वर्क करें। आपको समझना है कि अच्छी चीज़ कैसे अच्छी और किस कठिनाइयों से हम उसे दूर कर सकते हैं और अच्छी चीज़ों के पास बढ़ते जाएंगे। तो मेरी तो एक सलाह रहेगी कि भैया penny stock को बीमारी और अच्छे स्टॉक को खुशी समझकर हमें वर्क करना चाहिए और धैर्यता और आराम से वर्क करना चाहिए। अब बात करेंगे jp associates. देखो सर, jp associates और जेपी पावर दोनों एक ही ग्रुप की कंपनियां। jp associates के अंदर तब भी भारे हमें देखने को मिली जब डालमिया भारत से इनकी 5,666 करोड़ की एक डील हुई और उससे इनका सीमेंट का कारोबार वो खरीदने की चीज़ों के साथ था, उससे जो पैसा मिलता ये कहीं ना कहीं अपने कर्ज की चीज़ों के साथ उतारने के लिए करता। पर सात साल पुराना जो मसला दिवालिया प्रक्रिया का फिर से एनसीएलटी ने जो याचिका को मंजूर किया, उसके अंदर से फिर तलवार इसके अंदर दिवालिया होने की लगी। उससे डालमिया भारत इस डी इस वजह से अपनी डील की चीज़ों के साथ थोड़ा सा विचलित हुआ और उसने कहा कि भैया अब वो सारी चीज़ बातचीत के द्वारा करेंगे। तो यहाँ से मुसीबतों का पहाड़ jp associates में फिर से टूट गया। फिर jp group यानी कि jp associates के निलंबित बोर्ड के सुनील शर्मा जी ने बताया कि भैया वो एक मुश्त किस्त में निपटारा कर देंगे 18 सप्तों के अंदर। वहां पर एक पॉजिटिव संकेत आए और शेयर ने अपर सर्किट लगाना शुरू लगाना शुरू करा। पर यहां पर भी वो चीज़ थी कि भाई ऋणदाता इसको मानेंगे या नहीं मानेंगे, है ना। करीब इतना सारा पैसा, करीब बावन हजार करोड़ का ये सारी चीज़ें हैं जो हर एक चीज़ के द्वारा ऋणदाता भी इसके अंदर आ रहे हैं। तो वो नाखुश रहे इस चीज़ से, उन्होंने इस चीज़ को नाखुश करा। दूसरा जो इनकी गारंटी थी, भैया इन्होंने गारंटी दी थी, उससे भी ऋणदाता खुश नहीं थे क्योंकि वो पूर्णतया इतनी बड़ी गारंटी नहीं थी, यहाँ से भी निगेटिव। फिर दोबारा से संशोधित किया गया एक मुश्त किस्त के लिए, अब उसको भैया ठुकरा दिया गया है, मंजूर नहीं किया उसको। जो इन्होंने एक मुश्त किस्त देने की संशोधित जो चीज़ें की थी उसमें भी अब ऋणदाताओं की तरफ से ये जो चीज़ें थी उसे प्रस्ताव को ठुकरा दिया गया है। यहाँ से गाज गिर गई और गाज अब दोनों शेयरों में गिर रही है, जहां पर jp associates ने लोअर सर्किट और आपको जेपी पावर ने भी थोड़ा सा गिरकर आपको दिखाया। तो एक अच्छे से दूसरा अच्छा होगा, एक बेकार से दूसरा बेकार होगा। अगर एक ही व्यक्ति एक ही घर पे, यानी कि व्यक्ति अगर एक ही घर की छत पे एक ही ग्रुप में हो तो एक दूसरे में फ़र्क जरूर पड़ता है। और ये कई निरंतर चीज़ों में आपको अपने sarthak bazar se चैनल पर, मैं इसलिए आपको कहता हूं कि भैया आपको जो भी कमेंट करने हैं मेरे sarthak bazar se चैनल पर कर दें, क्योंकि मैं वहां हर कमेंट का आपको जवाब देता हूं। इस पर मैं कमेंट का जवाब कम देता हूं और sarthak bazar se मैं जो भी इस, इस वीडियो का भी कमेंट है तो आप sarthak bazar se चैनल पर जरूर करें, वहां पर पूर्णतः आपको साइकोलॉजी पे वर्क होता हुआ दिखाई देगा।
तो यहाँ से jp associates अब फिर संकटों में घिर गया क्योंकि वो ठुकरा दिया गया प्रस्ताव। अब कुछ जब अच्छा होगा, जब jp associates की तरफ से कुछ और डिमांड जो उनकी होगी मानी जाए या ये कुछ कहे, उन चीज़ों पे अब ये मसला लटका पड़ा है। अगर आज आपको अडानी ग्रुप समझना है क्यों गिर रहा है, आइनॉक्स विंड जो प्रमोटर ने पैसा डाला उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, एच एफ सी एल की रणनीतियाँ क्या हैं, सुजलॉन एनर्जी किसी के बाहर जाने से कैसे अच्छी संकेतों की तरफ है, उन सारी विधियों को मैंने आज आपको अपने दूसरे चैनल sarthak bazar se चैनल जिस पे आपको कमेंट करना है समझा दिया है, है ना। तो आज आपको jp associates से निगेटिव और पॉजिटिव, बुराइयां, अच्छाइयां, कठिनाइयां, दुख क्या समझ में आया आज मुझे बता देना। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ। और जिन्होंने मेरा फेसबुक ज्वाइन नहीं किया है कृपया ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके अंदर भी छोटी छोटी वीडियो डालता रहता हूँ, जो लंबी वीडियो होती है उसको काट काट के छोटी डालता हूँ ताकि वो आपको आगे के लिए बिल्डअप करे, सोचने की शक्ति बढ़ाने के लिए। इसलिए अपनी सोचने की शक्ति बढ़ाने के लिए आपको मेरे फेसबुक sarthak bazar se चैनल को ज्वाइन मेरे हिसाब से करना चाहिए। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।